हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel explain only for you में। तो आज के वीडियो में हम आप लोगों को सिखलाने वाले हैं कि भाग कैसे करना है, ठीक है। वो भी इतनी बड़ी संख्या में आपको 4 से भाग करना है। तो अक्सर लड़के लोग क्या करते हैं, इतनी बड़ी संख्या को देखकर डर जाते हैं और सोचते हैं कि आखिर इतनी बड़ी संख्या में हम 4 से कैसे भाग देंगे, और डर कर ऐसे सवालों में गलती कर देते हैं। लेकिन आपको ऐसे गलती नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि हम आप लोगों को बहुत ही ईजी तरीके से सिखला देंगे कि इतनी बड़ी संख्या में 4 से आखिर भाग कैसे किया जाता है, ठीक है। तो वीडियो में सिर्फ अंत तक बने रहिएगा। तो देखिए, सबसे पहले आपको 8 में 4 से भाग देना है। तो आपको 4 का पहाड़ा उतना ही बार पढ़ना है कि ये 8 आ जाए। तो हम 4 का पहाड़ा कितना बार पढ़ें कि ये 8 आ जाए, तो हम 4 का पहाड़ा 2 बार पढ़ेंगे। तो 2 आपको इसमें लिखना है और 8 आपको इसमें लिखना है, ठीक है, मतलब यहाँ पर लिखना है। अब देखिए माइनस का चिन्ह लगाना है। जब 8 में से 8 घटाइएगा तो क्या होगा, तो 0 बचेगा। तो 0 आपको क्या करना है, 0 नहीं लिखना है, इसको काट देना है, ठीक है। अब देखिए ऊपर से एक अंक उतर जाएगा, तो ऊपर से एक अंक क्या उतरेगा, तो 9 उतरेगा। तो आपको यहाँ पर 9 को उतार देना है। अब देखिए इस 9 में आपको फिर 4 से भाग लगाना है। तो आप 4 का पहाड़ा उतना ही बार पढ़िएगा कि ये 9 आ जाए, लेकिन 4 के पढ़े में तो 9 नहीं आता है। तो आपको 4 का पहाड़ा उतना ही बार पढ़ना होगा कि इस 9 से फालतू ना हो, लेकिन 9 से कम हो, वो ठीक है। तो हम 4 का पहाड़ा 2 बार पढ़ेंगे, तो आपको 2 यहाँ पर लिखना है। और 4 का पहाड़ा जब 2 बार पढ़िएगा तो क्या होगा, तो 4 दूना का 8 होगा। तो 8 आपको यहाँ पर लिख देना है। अब देखिए यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगा देना है। अब 9 में से जब 8 हटाइएगा तो क्या बचेगा, तो 1 बचेगा। तो 1 आपको यहाँ पर लिख देना है। अब देखिए ऊपर से एक अंक आपको उतार देना है यहाँ पर। तो ऊपर से एक अंक उतारिएगा तो ऊपर से एक अंक क्या उतरेगा, तो यहाँ पर 6 है, तो 6 यहाँ पर उतर जाएगा। अब देखिए ये 16 बन गया। अब आपको 16 में 4 से भाग देना है। तो आप 4 का पहाड़ा उतना ही बार पढ़िएगा कि ये 16 आ जाए। तो हम 4 का पहाड़ा 4 बार पढ़ेंगे, तो 4 एक मतलब 4 का पहाड़ा जब 4 बार पढ़ेंगे तो क्या होगा, तो चौचौ का 16 होगा। तो 4 आपको यहाँ पर लिखना है और 16 आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। अब देखिए लगा देना है माइनस का चिन्ह। जब 16 में से 16 घटाइएगा तो क्या होगा, तो 0 होगा, इसलिए आपको इसको काट देना है, ठीक है। अब देखिए ऊपर से यहाँ पर क्या है, तो 2 संख्या है, 20 है, तो ऊपर से 2 संख्या उतरेगी। तो ऊपर से जब 2 संख्या उतरेगी तो आपको यहाँ पर 0 1 लगा देना है, ठीक है। अब यहाँ से 2 संख्या हम यहाँ पर उतार सकते हैं। तो 2 संख्या क्या है, तो 2 संख्या 20 है, ठीक है। अब देखिए 20 में आपको इस 4 से भाग देना है, तो 20 में जब 4 से भाग दीजिएगा तो आपको 4 का पहाड़ा उतना ही बार पढ़ना होगा कि ये 20 आ जाए, ठीक है। तो हम 4 का पहाड़ा कितना बार पढ़ें कि ये 20 आ जाए, तो हम 4 का पहाड़ा 5 बार पढ़ेंगे, तो आपको 5 यहाँ पर लिखना है, ठीक है, और 20 यहाँ पर लिखना है, ठीक है। अब देखिए जब 20 लिख दीजिएगा तो यहाँ पर लगा देना है माइनस का चिन्ह। जब 20 में से 20 घटाइएगा तो क्या होगा, तो 0 होगा, इसलिए आपको इसको काट देना है। तो इसका राइट आंसर कितना आया, तो इसका राइट आंसर और 22,405 इसका राइट आंसर आ जाएगा। तो इस तरह आप आसानी तरीका से भाग कर सकते हैं, वो भी इजीली तरीका से। तो चलिए दोस्तों, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी को जरूर दबाना।